नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि आज का जो वीडियो बना रहे हैं हम, वो स्पेशली इसके लिए है कि जहाँ पे रूफ के लिए जो Wooden Structure रहता है वो और फैब्रिकेशन जो स्टील में जो स्ट्रक्चर बनाते हैं उसके बारे में। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये बहुत ही बढ़िया वीडियो होने वाला है जिसमें मैं काफ़ी सारी चीज़ें आपको वन टू वन आपको बताऊंगा। तो फिर ये वीडियो जो है वो आखिर तक देखना, तभी आपको पता चल जाएगा कि आपको अगर कुछ स्ट्रक्चर बनाना है उसके लिए तो फिर वो वुडन में होना चाहिए या फिर स्टील में होना चाहिए। जनरली अगर हम लकड़ी के बारे में अगर देखते हैं तो फिर जो लकड़ी मिलती है मार्केट में वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है। अगर आज के तारीख में अगर हमें वुडन को कुछ स्ट्रक्चर बनाना है तो, जो कि उसके अगेंस्ट में अगर हम स्टील के बारे में अगर देखते हैं तो फिर स्टील जो रहता है वो काफ़ी लो बजट में हमें मिल जाता है। और सबसे बढ़िया ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि उसमें ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है और उसके हिसाब से हम वहाँ पे बना सकते हैं। दूसरी और एक बात है कि जितने स्किल्ड लेबर हमें फैब्रिकेटर मिल सकते हैं उतने स्किल्ड लेबर हमें वुडन का जो वर्क, वर्किंग करना है वहाँ पे, मतलब जो कारीगर है जिसको हम कारपेंटर बोलते हैं, वो उतने स्किल्ड नहीं है। जिस जि, मतलब जैसे कि पहले के ज़माने के जितने भी घर बने होंगे, जैसे राजवाड़ा या फिर और काफ़ी सारे काफ़ी बढ़िया घर बने हैं, लेकिन उतना ही कारीगरी, उतने बढ़िया तरीके की कारीगरी आज की तारीख में नहीं मिलती है, उतने स्किल लेबर्स नहीं मिलते हैं और जो भी मिलते हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। तो फिर घर से ज़्यादा वो कभी-कभी रूफ का खर्चा ज़्यादा जाता है। तो ये एक सबसे बड़ी बात है। जब भी हम अगर कुछ वुडन का स्ट्रक्चर बनाने जाते हैं और स्टील का स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसमें अगर कंपैरिजन करते हैं तो वुडन का स्ट्रक्चर बनाने के लिए टाइम जो लगता है वो बहुत ज़्यादा जाता है। वो अनलिमिटेड टाइम होता है, मतलब उसमें कोई लिमिटेशंस नहीं है क्योंकि वो कारीगर अवेलेबल होना है और उसमें जो वर्किंग है वो भी बहुत ज़्यादा होता है। ऐसा नहीं कि कारीगरी ख़राब है, ऐसे, ऐसे भी है कि उसमें बहुत ज़्यादा काम लगता है क्योंकि उसमें वेल्डिंग स्पॉट तो जैसे कुछ होता नहीं, जो भी काम करना है वो स्किल के ऊपर रहता है, तो फिर उसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। जनरली और एक सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि अगर हम वुडन का स्ट्रक्चर कोई कुछ भी बना रहे हैं तो उसके लिए जो वुड यूज़ करने वाले, जो भी लकड़ी यूज़ करने वाले हैं, वो जनरली साग की या फिर नीम की होनी ज़रूरी ज़रूरी होती है। और भी काफ़ी सारे ऐसी लकड़ी होंगी जिसको कीड़ नहीं लगती है, मुझे जितना पता है उतना मैंने बता दिया। लेकिन स्टील में ऐसा कोई डर नहीं रहता है कि उसको कीड़ लग सकती है। हाँ, उसको जंग लग सकता है, वो रस्ट पकड़ सकता है, लेकिन अगर उसको हम पेंट करते हैं तो फिर वो रस्ट पकड़ने के कोई चांसेस होते नहीं है। लेकिन अगर कोई लकड़ी हम रेगुलर यूज़ कर रहे हैं और उसको अगर कीड़ लगती है तो फिर ऑलमोस्ट लग, टाइम पे वो लक, जो कीड़ लगने हैं, लगनी है वो लगने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। और एक सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि जो लकड़ी है वो फायर प्रूफ नहीं है, मतलब वहाँ पे अगर कभी आग लग जाती है तो सबसे ज़्यादा वहाँ ऊपर के रूफ से धोखा होता है, क्योंकि वो पूरा जल जाएगा और पूरा का पूरा रूफ नीचे आ जाएगा। लेकिन ये स्ट्रक्चर में ऐसा नहीं हो जाएगा। फैब्रिकेशन स्ट्रक्चर जो भी रहेगा उसमें कोई फायर प्रूफ हंड्रेड परसेंट है तो फिर वहाँ पे कोई आग लगने की कोई चांसेस नहीं होते हैं। काफ़ी बार ऐसा हो जाता है कि ऊपर हम जो Roof Tile लगाते हैं, कभी-कभी हो जाता है कि टाइल लीकेज हो जाती है, या फिर कभी ऐसा हो जाता है कि ऊपर की कुछ टाइलें टूटती है, कुछ मेंटेनेंस आ जाता है और अंदर पानी आ जाता है घर के अंदर, तो फिर जितने भी लकड़ी को वो पानी लग जाता है या फिर मॉइस्चर की वजह से भी पानी लग जाता है, तो फिर हो जाता है कि वहाँ पर जो लकड़ी है वो बेंड हो जाए। ओके, तो फिर अगर हम वो स्टील के बारे में अगर देखते हैं तो स्टील बेंड होने के कोई चांसेस नहीं होते। हाँ, वो जंग पकड़ सकता है, लेकिन अगर हम उसको पेंट कर रहे हैं तो फिर वो जंग पकड़ने के भी कोई चांसेस रहते नहीं हैं। जनरली और एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि लकड़ी के ऊपर टाइम टू टाइम प्रेशर तो आता ही रहेगा, वो तो स्टील के ऊपर भी आएगा, लेकिन लकड़ी के ऊपर जो प्रेशर आएगा काफ़ी बार अगर लकड़ी में हेयर क्रैक्स पहले से रहेंगे या फिर लकड़ी ख़राब रहेगी तो उसमें ज़्यादा सबसे ज़्यादा क्रैक्स हो सकते हैं और वहाँ से टूटने के सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं, जो कि स्टील में वैसे होने के चांसेस नहीं है, क्योंकि स्टील में क्रैक्स आने का कोई चांस तो है नहीं। खाली जो वेल्डिंग आप बना रहे हैं वो वेल्डिंग अगर सही रहता है तो स्टील के स्ट्रक्चर को धक्का लगने के जो चांसेस है वो बहुत ही कम है, मतलब ना के बराबर है। जनरली हम जो लकड़ी का जो स्ट्रक्चर बनाते हैं तो लकड़ी के स्ट्रक्चर में जो हम बीम डालते हैं, जो ट्रस डालते हैं, वो बहुत पास पास में होनी ज़रूरी होती है, बहुत कम साइज़ पे, मतलब जैसे कि दो दो फीट के ऊपर होना चाहिए, डेढ़ डेढ़ फीट के ऊपर होने ज़रूरी होते हैं। जो कि अगर हम स्टील में बनाते हैं तो करीब तीन फीट से चार फीट के बीच में अगर रहता है तो चल सकता है, क्योंकि स्टील उतना जो वेट रहेगा वो बेयर कर पाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर स्टील जो लगता है उसकी भी क्वान्टिटी हमें बहुत ही कम लगती है। और एक सबसे इम्पोर्टेंट बात होता है कि वुडन का जो इफेक्ट रहेगा वो स्टील में नहीं आएगा, उतना तो पक्का है। वुडन का जो इफेक्ट रहेगा वो वुडन को आएगा, वो तो डैम श्योर है। लेकिन अगर आज की तारीख में अगर हम देखते हैं तो फिर काफ़ी ज़्यादा साइंस ने तरक्की की है, तो फिर अगर हम जितना जो स्टील यूज़ कर रहे हैं, अगर वो स्टील को अगर हम वुडन का लुक देना चाहते हैं तो हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। ऐसे काफ़ी सारे ऑप्शंस है जहाँ पे हम बिल्कुल वहाँ पे वुडन का ही लुक उसको दे देंगे तो फिर पता भी नहीं चलेगा कि वहाँ पे वुडन है, वुड है मतलब लकड़ी है या फिर वहाँ पे स्टील लगा हुआ है। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम लकड़ी को भी काफ़ी अच्छा अच्छी तरीके से मेंटेन कर सकते हैं, उसको पॉलिश कर सकते हैं, वो दिखने में बढ़िया रहता है, लेकिन उसका जो खर्चा रहता है वो काफ़ी बढ़िया रहता है, काफ़ी ज़्यादा खर्चा रहता है, वो वेरी एक्सपेंसिव रहता है वो। लेकिन अगर हम स्टील को अगर मेंटेन करने के लिए अगर देखते हैं तो फिर उसको उसमें कोई एक्सपेंसिव ज़्यादा होने के कोई चांसेस नहीं है। उसमें दो चार अलग अलग ऑप्शंस है, हम उसको इपॉक्सी कर सकते हैं या फिर हम रेगुलर जो ऑयल पेंट रहता है वो यूज़ कर सकते हैं। अगर हम उसको ऑयल पेंट भी लगा देते हैं तो तीन चार तीन चार साल में अगर लगा देते तो कोई मतलब खर्चा ज़्यादा होने का कोई चांसेस रहेगा नहीं, अगर और हम ईजिली उसको मेंटेन भी कर पाते हैं।
सबसे इम्पोर्टेंट और ये की पॉइंट है, मैं बोलूँगा कि अगर हम लकड़ी का स्ट्रक्चर कर रहे हैं और उसके अगेंस्ट अगर हम स्टील का स्ट्रक्चर अगर कंपेयर करते हैं दोनों में तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है। मतलब स्टील का खर्चा बहुत ही कम आ जाएगा और वुडन का स्ट्रक्चर जो बनाते हैं वो बहुत ज़्यादा आएगा, जो कि इसलिए क्योंकि जो हमें लकड़ी चाहिए वो क्लीन चाहिए, एकदम सूखी हुई लकड़ी होनी चाहिए, स्ट्रेट चाहिए लकड़ी। तो फिर अगर ऐसे लकड़ी अगर अवेलेबल करना है, पहली बात। दूसरी बात है कि वो साग की होनी चाहिए या फिर कुछ अच्छा अच्छी वाली लकड़ी होनी चाहिए, जैसे कि नीम की हो हो सकती है शायद। शायद मुझे लकड़ी के बारे में इतना ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन मैं इतना तो बोलूँगा कि साग की लकड़ी तो बहुत ज़्यादा महंगी है। तो फिर उसके अगेंस्ट अगर हम देखते हैं स्टील का खर्चा तो फिर वो बहुत ही लो आ जाता है और जो लकड़ी का जो खर्चा आ जाता है वो बहुत ही ज़्यादा आ जाता है। इससे बढ़िया कि मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके मन में ऐसी कोई दुविधा रहेगी कि मैं एक तो लकड़ी का करूँ या फिर हम स्टील का बनाएँ, तो फिर मैं आपको डेफिनेटली सजेस्ट करूँगा कि हाँ, हम स्टील के ऊपर जाना वो सबसे बढ़िया रहेगा। हाँ, अगर आपका मतलब उतना बजट रहेगा कि आप लकड़ी का जितना भी मटेरियल है वो आप इजीली ले सकते हैं। काफ़ी बार ऐसे भी हो जाता है कि पहले का जो घर बना निकाला है तो उसका पहले का बहुत ही बढ़िया लकड़ी है, यू वो यूज़ करना है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है, तो वैसे भी कर सकते हैं। लेकिन एक मेरी राय रहेगी कि अगर आप कुछ नया बना रहे हैं दोनों भी चीज़ अगर ख़रीद के, तो फिर मैं आपको ज़रूर बोलूँगा कि आप स्टील के स्ट्रक्चर में ही जाइए, वो ईजीली आपका हो जाएगा, लेबर्स के भी कोई इश्यूज़ नहीं आ जाएंगे। हर जगह पे आपको फैब्रिकेटर अवेलेबल मिलेगा। अपने देश के जितने भी सिटीज़ है, जैसे कि ज़िला है या फिर तालुका लेवल पे है, हर गांव-गांव में एक फैब्रिकेटर तो आपको मिल जाएगा, तो वो फैब्रिकेटर आपका आराम से काम कर पाएगा अगर कुछ मेंटेनेंस आ जाएगा। ऐसा नहीं है कि कारपेंटर नहीं है, लेकिन कारपेंटर वहाँ पे स्किल्ड कारपेंटर ही होनी चाहिए, तभी वो अच्छा जाके वहाँ पे काम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा वीडियो था steel structure versus wooden structure के बारे में, मतलब कौन सा बनाना है उसके बारे में। अगर ये वीडियो हमारा आ, किसी काम का हो जाएगा, आपको आपके नॉलेज में कुछ फ़र्क पड़ेगा, तो फिर ज़रूर हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल से धन्यवाद फ्रेंड्स।